नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Power Tak में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जो हम अपनी पीसीबी बोर्ड के अंदर कंपोनेंट यूज़ करते हैं, चाहे वो हमारा आईसी हो या फिर जो हमारा ट्रांजिस्टर हो, उसे हम जानेंगे कि ये कितने वाट का है और कितने एम्पियर का है। और जो दोस्तों इनकी लेग है वो हमारी कौन सी बेस है और कौन सी कलेक्टर है और कौन सी एमिटर है, आज हम यही पता करेंगे। तो दोस्तों आज हम यही पता करेंगे जो इनकी लेग होती है वो कौन सी इनपुट होती है और कौन सी आउटपुट होती है और कौन सी ग्राउंड होती है। जैसा कि हमारा जो आप रेगुलेटर देख रहे हो, इसे की पिन भी आप पता कर सकते हो, या फिर दोस्तों जो हमारी ये आप आईसी देख रहे हो एल एम तीन सौ उनतालीस, इसकी जितनी लेग हैं, कौन सा इसका इनपुट है और कौन सा आउटपुट है और ये कितने वाट का है, आप ये भी जान सकते हो। तो आज दोस्तों हम यही बात करने वाले हैं जित-, जितने हमारे कंपोनेंट होते हैं ए टू जेड, चाहे हमारा एस एम डी पैकेज पे हो। तो दोस्तों जानेंगे इनकी जितनी लेग होती हैं सारी डिटेल्स, कोई भी हो, नॉर्मल हो या फिर एस एम डी पैकेज पे हो। तो दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर हो सकती है, लेकिन आपको जानकारी पूरी मिलेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस टाइप की वीडियो मैं हमेशा अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया करता हूँ। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने गूगल प्ले स्टोर में। और तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं अपनी प्ले स्टोर में, जहाँ से हम गेम और भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं। वहाँ पे हम आ चुके हैं। आपको सर्च के ऑप्शन में जाना है, आपको टाइप करना है कंपोनेंट पिन आउट। तो यहाँ से मैं अभी आपको टाइप करके दिखा रहा हूँ कंपोनेंट। यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे थोड़ा सा ही लिखा, कंपोनेंट पूरा हमने लिखा नहीं, यहाँ पे आ गया है इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट पिन आउट। तो यहाँ पे आप क्लिक करिएगा। तो जैसा कि हमारे में ये एप्लीकेशन पहले से ही इंस्टॉल है, तो अगर आप में इंस्टॉल नहीं होगा तो आपको इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ है। अब चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। सेम ऐसा ही लोगो आपको देखने को मिल जाएगा, electronics component pin outs free. तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ से हमने दोस्तों इसे ओपन कर लिया। अब कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने का मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ सर्च करके दिखा रहा हूँ। सबसे पहले हम दोस्तों अपनी जो ट्रांजिस्टर होती है बी सी पाँच सौ सैंतालीस, उसको देखते हैं उनकी जितनी लेग हैं और वो कितने एम्पियर का और कितने वाट का है। तो देखते हैं, यहाँ पे आपको चले आना है सर्च में। तो यहाँ पे मैंने सर्च में क्लिक कर दिया है। अब यहाँ से हम टाइप करेंगे बी सी पाँच सौ सैंतालीस। तो मैं टाइप कर रहा हूँ बी सी पाँच सौ सैंतालीस हमने यहाँ पे टाइप कर दिया है और सर्च कर देना है। यहाँ पे जैसे हमने दोस्तों सर्च कर दिया, यहाँ पे हमारे ट्रांजिस्टर कई आ गए, तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि कौन सा आपका है। यहाँ पे मेरा बी सी पाँच सौ सैंतालीस पहले ऊपर ही शो कर रहा है, तो इस पर हमने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस मिल जाएगा। इसकी पूरी डिटेल्स ट्रांजिस्टर की जितनी होती है पूरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। जितनी इनकी लेग होती है, जैसे कि यहाँ पे इसकी फर्स्ट वाली लेग जो कि हमारी कलेक्टर है, सेकंड वाली हमारी बेस है और थर्ड वाली हमारी इमिटर है। इनकी जितनी लेग होती है दोस्तों आपको सारी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी। दूसरी चीज़ दोस्तों ये ये हमारा इसका ज़ीरो पॉइंट फाइव वाट का है। यहाँ पे आपको पावर लिखा हुआ दिख जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव वाट और ये हमारा ज़ीरो पॉइंट वन एम्पियर का है। और ये हमारा एन पी एन ट्रांजिस्टर है, यहाँ पे आप आपको लिखा हुआ दिख जाएगा एन पी एन ट्रांजिस्टर। तो इस तरीके से दोस्तों आप पता कर सकते हो। अब हम बात करेंगे दोस्तों दोस्तों जो हमारी आईसी होती है उसके, तो उसको सर्च करने के लिए जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ 555 जो हमारी टाइमर आईसी होती है उसको सर्च करके, तो यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ 555। तो यहाँ पे हमने टाइप कर दिया दोस्तों 555 और सर्च के ऑप्शन पे यहाँ पे हमने सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद दोस्तों ऊपर ही आ गया है 555 टाइमर आईसी, तो इसको हम क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो इनकी जितनी लेग होती है, ये लेग सारी लेग कौन सी इसका ग्राउंड है और कौन सी इसकी आउटपुट है और कौन सी इसकी रीसेट पिन है, ये इसकी दोस्तों आपको पूरी डिटेल यहाँ पे शो कर रहा है। और किस तरीके से ये हमारी जो आईसी है डिज़ाइन की हुई है, कौन कौन सा कंपोनेंट इसके अंदर यूज़ किया हुआ है, सारा आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसकी जो दोस्तों वोल्टेज यहाँ पे पूरा दिखा रहा है, मैक्सिमम सप्लाई वोल्टेज 18 वोल्ट, यहाँ पे आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों आप आईसी को भी चेक कर सकते हो। अब हम दोस्तों सर्च करने जा रहे हैं, मान लीजिए हमने जो हम अपनी रेगुलेटर यूज़ करते हैं अठहत्तर जीरो पाँच, पाँच वोल्ट बारह वोल्ट से पाँच वोल्ट बनाने के लिए, उसको एक बार सर्च करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ दोस्तों अठहत्तर जीरो पाँच, तो अठहत्तर जीरो पाँच यहाँ पे हमने टाइप कर दिया। इसको सर्च करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपका सीधा सीधा लिखा हुआ आ गया कि वोल्टेज रेगुलेटर। यहाँ पे आपका सीधा सीधा इसने काउंट करके बता दिया कि आपका ये वोल्टेज रेगुलेटर है। और इसकी दोस्तों जो लेग है वो लेग हमारी होगी फर्स्ट लेग जो कि इनपुट है, और दूसरी वाली जो कि ग्राउंड है, और तीसरी वाली बोल्ट आउट, जहाँ से हम पाँच, पाँच वोल्ट की सप्लाई दोस्तों जो हम आउटपुट के, के यूज़ में लेते हैं। और ये किस तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है सारी डिटेल ये आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों इसे भी आप चेक कर सकते हो। अब मैं एक और चेक करके आपको दिखा रहा हूँ आईसी।
अब यहाँ से मैं टाइप कर रहा हूँ फोर एन पैंतीस, तो यहाँ पे फोर एन पैंतीस हमने टाइप कर दिया और सर्च कर दिया। यहाँ पे जो हमारी आईसी के यह पूरी डिज़ाइन यहाँ पे आपको देखने को मिल गई, कितने वाट और कितने वोल्ट की है, पूरा डिटेल दोस्तों आपको इसमें आ गया। इसकी एक नंबर पिन कहाँ से काउंट होती है, दो नंबर एनोड कैथोड कौन सा कैसा है, जो भी है, ये सारी डिटेल आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। तो आप इस तरीके से दोस्तों जान सकते हो। अगर आपके दोस्तों एसएमडी पैकेज पे कोई ट्रांजिस्टर होते हैं तो यहाँ पे कई ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है एसएमडी कोड, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे एसएमडी कोड, तो आपके जो कोड होंगे वो कोड आपके एसएमडी पैकेज पे जो आपका ट्रांजिस्टर लगा होगा उसके ऊपर वो कोड लिखे होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जितने ट्रांजिस्टर यूज़ किए होते हैं एसएमडी पैकेज पे, सारी पिनों की और सारे ट्रांजिस्टर की डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगी। जैसे कि मैं दोस्तों एक ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ से दोस्तों हमने इसे ओपन कर लिया है, आप देख सकते हो ये हमारा कलेक्टर और बेस और इमीटर, इसकी जितनी लेग हैं यहाँ पे आपको दिखा रहा है। ये हमारा एनपीएन ट्रांजिस्टर है या फिर नॉर्मल है, यहाँ पे आपका सारा शो कर देगा। तो दोस्तों आप इस तरीके से भी पता कर सकते हो, चाहे हमारी कौन सी कोई आईसी हो। तो यहाँ पे दोस्तों एक लास्ट आईसी और मैं आपको सर्च करके दिखाने जा रहा हूँ लास्ट। तो यहाँ पे मैं सर्च करने जा रहा हूँ एल एम तीन सौ चौबीस एन, जो कि कॉमन आईसी नॉर्मल ज़्यादा यूज होती है। तो यहाँ पे मैं सर्च करने जा रहा हूँ एल एम तीन सौ चौबीस एन, यहाँ पे हमने टाइप कर दिया और इसको हमने यहाँ पे सर्च कर दिया। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे ऊपर यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे हमने इसको ओपन कर लिया। दोस्तों आप देख सकते हो जितनी इनकी पिन है यहाँ पे एक नंबर, दो नंबर, जितनी आपकी चौदह नंबर तक जितनी इनकी पिनें हैं, सारे पिनों का डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है। आप यहाँ से इस तरीके से देख सकते हो। और यहाँ पे किस तरीके से कौन सी इसकी इनपुट पिन है और कौन सी इसकी आउटपुट पिन है, यहाँ पे पूरा इसकी डिटेल्स यहाँ पे आपको दिया हुआ है। ये आईसी हमारी कैसे डिजाइन हुई है पूरा यहाँ पे आपका डायग्राम देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो। जो हमारे नए भाई लोग होंगे उनके लिए ये ऐप काफ़ी अच्छा है, उन्हें बहुत कुछ इस ऐप से सीखने को मिलेगा। जितनी इनकी Components की डिटेल होगी उन्हें आसानी के साथ दोस्तों पता लग जाएगा। आप कोई भी कंपोनेंट चेक कर सकते हो इस ऐप से। तो चाहे वो हमारा नॉर्मल हो, चाहे वो हमारा एसएमडी पैकेज पे हो, जितने दोस्तों कंपोनेंट ज़्यादातर यूज़ होते हैं हमने आपको यहाँ पे सर्च करके दिखा दिया है। इस तरीके से दोस्तों आप भी ठीक अपने कंपोनेंट्स की जानकारी रख सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस टाइप की वीडियो मैं हमेशा अपने यूट्यूब चैनल Power Tak पे अपलोड किया करता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।